हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है अपने चैनल यूर में। और आज जो vacancy मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, ये निकली है Andaman and Nicobar administration directorate of health services की तरफ से। Notice of vacancy for recruitment in Andaman and Nicobar health department. ये डेटेड है टेंथ जनवरी 2024 को। तो चलिए हम लोग जल्दी से एक नज़र डाल लेते हैं। Recruitment to Group C vacant post of Pharmacist Grade 3 proposed to be filled in the Andaman and Nicobar Health Department by conducting open recruitment examination. तो इसमें आपका एग्जामिनेशन होगा और इसके थ्रू जो ग्रुप सी जो वैकेंट पोस्ट रह गई pharmacist grade 3 की, वो यहाँ पे भरी जाएंगी। Andaman and Nicobar Health Department invites online application from eligible candidates to fill up the Group C non-ministerial post of pharmacist grade 3 in pay level 5। तो आपका पे लेवल 5 रहने वाला है और सिलेक्शन जो होगा by CBT means computer based test. Pharmacist grade 3, तो इसमें जो टोटल vacancy है वो है 28, जनरल की 12, EWS 2, OBC non creamy layer की 10 है, ST 4, PWD candidates 1 है और MSP candidates जो कि हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में आते हैं उसकी भी 1 है। टोटल मिला के 28 vacancy है यहाँ पे। एलिजिबिलिटी कंडीशन पर नज़र डालें तो दोस्तों यहाँ applicant must be an Indian national होना चाहिए। All candidate shall be required to apply online for the post whether they are registered with employment exchange और नॉट। ये चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज से रजिस्टर्ड हैं फिर भी आपको ये एप्लीकेशन ऑनलाइन वहाँ पे अप्लाई करना ही होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉय या servants and departmental candidates of Andaman Nicobar administration must also apply online within the due date and also upload the NOC or intimation to the respective department about the online submission of application for the respective post. तो जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट सिविलियन एम्प्लॉय हैं या सर्वेंट हैं, डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन के, तो उनको भी ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा अलग से। साथ ही साथ आपको NOC no objection certificate भी अपलोड करना पड़ेगा डिपार्टमेंट की तरफ से। एज लिमिट जो रखी गई दोस्तों वो 18 से 33 साल रखी गई है फॉर मेल और 18 to 38 years for female. Crucial date जो आपको एज डिटरमाइन करना है, अपर एज लिमिट, वो रहेगा आपका closing date for receipt of application. तो अभी क्लोजिंग डेट मैं आपको बताऊंगा कि लास्ट डेट क्या है, उसके अकॉर्डिंग ही आप अपना एज वहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। एजुकेशनल एंड अदर क्वालिफिकेशन में आपको एसेंशियल क्वालिफिकेशन के रूप में डिग्री इन pharmacy या diploma in pharmacy from recognised university होना चाहिए। साथ ही साथ registration with pharmacy council under section 12 of pharmacy act 1948 होना चाहिए। और डिजायरेबल की बात करें तो 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए in dispensing of medicine in case of degree holder and 5 years experience in case of diploma holder. तो जिन्होंने bpharma कर रखा है उनको 3 साल का एक्सपीरियंस चाहिए इन डिस्पेंसिंग ऑफ मेडिसिन, और जिन्होंने diploma means D, dpharma कर रखा है उनको वहाँ पे 5 साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा।
फिर दोस्तों process of certification, format of certificate, तो जो भी सर्टिफिकेट हो दोस्तों वो इनके अकॉर्डिंग जो फॉर्मेट दिया है उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। वैलिड रिक्विजिट सर्टिफिकेट होना चाहिए, वरना आपका कैंडिडेचर आगे चल के वो कैंसिल हो जाएगा। तो इसलिए आप किसी भी कैटेगरी में फॉल करते हो, S C, S T, O B C, E W S या मेरिटोरियस स्पोर्ट्स पर्सन कैटेगरी हो, तो भी दोस्तों आपको वहाँ पर अपनी जो सर्टिफिकेट है वो आपका वैलिड रहना चाहिए। फ़ीस कितनी पे करनी है तो दोस्तों candidates except female S T person with P W D are required to pay a fee of rupees only twenty five. तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आपको पे करना है, लेकिन फीमेल एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए वो भी एग्जेम्प्ट है। अभी आप पे कैसे करोगे, वो आप पे करोगे by using net banking, Visa, Master, RuPay, credit, debit card, UPI payment या फिर Q R code to the following account. Account number इन्होंने दे रखा है four one double eight one five four six seven double nine. Account name है principal doctor B R Ambedkar institute of technology, recruitment exam fee. I F S C code है S B I N double zero one seven one seven eight. Bank है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और ब्रांच है डॉलीगंज। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, तो recruitment examination will be held only at Port Blair. तो ये केवल पोर्ट ब्लेयर पे ही आपका सेंटर पड़ने वाला है, तो इसको ध्यान पे रख के ही आप अपना वहाँ पे अप्लाई करना। मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या है, CBT, computer based test होगा आपका। Recruitment examination, selection will be done on the basis of CBT. Standard of question for the CBT will be generally in conformity with the educational standard और मिनिमम प्रोफेशनल या फिर technical qualification prescribed for the post. CBT shall be conducted in English only and will consist of three parts. तो इंग्लिश में केवल आपका पेपर आने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा, और उसमें तीन पार्ट होंगे। पहला तो प्रोफेशनल या टेक्निकल सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन जो कि 80% वेटेज का होगा, जनरल अवेयरनेस 10% वेटेज का होगा, जनरल साइंस आपका 10% वेटेज होगा। जनरल अवेयरनेस में आपका आएगा knowledge of current affairs, Indian geography, culture and history of Indian including freedom struggle, Indian constitution, environmental issues concerning India and world, sports, general scientific and technology development etcetera. General science की बात करें तो इसमें आपका physics, chemistry and life science up to tenth standard CBSE syllabus का रहेगा। Pharmacist grade 3, questions from the following topics conforming to standards of 2 year diploma in pharmacy course. उसमें दोस्तों आपका pharmaceutical chemistry, pharmaceutics, human anatomy and physiology, pharmacognosy, biochemistry and pathophysiology, health education and community pharmacy, pharmaceutical jurisprudence, hospital and clinical pharmacology, pharmacology and toxicology, drugs store and business management. अब हाउ टू अप्लाई, तो इसके लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो सबमिट करनी है कहाँ पे, e recruitment dot Andaman dot G O V dot in slash crap. यहाँ पे फ्रॉम टेन जनवरी two thousand twenty four से स्टार्ट है, जो कि आपका थर्टी फर्स्ट जनवरी जो कि लास्ट डेट है, और thirty first January two thousand twenty four को ही बेस मान के आप वहाँ पे एज भी कैलकुलेट करोगे। मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ। तो आपका इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस आपका लास्ट है at twelve midnight by the eligible candidates. अब यहाँ बताया जा रहा है कि जो कैंडिडेट पहले ही अप्लाई कर चुके हैं, जब प्रीवियस vacancy नोटिस डेटेड अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार अठारह, इक्कीस जून दो हज़ार उन्नीस and shortlisted as eligible to appear for recruitment examination published on five eleven two thousand twenty need not submit application again. तो जो बच्चे पहले भर चुके हैं और शॉर्टलिस्ट हुए हैं एग्जामिनेशन में अपीयर होने के लिए, तो वो इसको ना भरें। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके पांच सेक्शन में रहेगी। पहला सेक्शन आपसे पर्सनल डिटेल वहाँ पे पूछा जाएगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेकंड में भरना है, पोस्ट डिटेल आपको थर्ड में, फोर्थ में आपका पेमेंट डिटेल आ जाएगा और फिफ्थ में आपको अपलोड करने हैं डॉक्यूमेंट, जिसमें आपका proof of age, education qualification, category and age relaxation, photograph और सिग्नेचर रहेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको गुड क्वालिटी फोटोग्राफ और सिग्नेचर भी जे पी ई जी फॉर्मेट में अपलोड करना है। फोटोग्राफ का जो साइज़ रहेगा वो ट्वेंटी के बी से लेकर फिफ्टी के बी के बीच रहेगा और रिजोल्यूशन जो रिकमेंडेड है वो two hundred into two thirty रहेगा, means width into height two hundred into two thirty रहेगा in J P E G format only. Signature की बात करें तो दस के बी से लेकर बीस के बी के बीच होगा और रिजोल्यूशन उसका होगा एक सौ चालीस इंटू साठ इन जे पी जी फॉर्मेट। बाकी जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं जैसे कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन या सर्टिफिकेट एट्सेट्रा, तो वो दोस्तों आपका सौ के बी से पाँच सौ के बी के बीच में रहने वाला है। अगर पाँच सौ के बी के ऊपर जाएगा दोस्तों तो वहाँ पे अपलोड नहीं होगा, इसलिए ध्यान करिएगा कि आपके जो भी डॉक्यूमेंट मैंने आपको जो साइज़ बताया है उसकी लिमिट के अंदर ही होना चाहिए। फिर दोस्तों नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन मैंने आपको बता दिया है कि CBT के थ्रू होगा। फिर यहाँ पे S T, O B C, E W S candidates who are selected on their merit without relaxation standard will not be adjusted against the reserved share of vacancy. Such S T, O B C, E W S candidates will be accommodated against the general unreserved vacancy. तो चीज़ ध्यान रखिए कि अगर कोई बच्चा वहाँ पे किसी कैटेगरी में है, एस टी है, O B C, E W S है, और वो सेलेक्ट होता है, मेरिट में आ जाता है तो, और वो जनरल में आ रहा है, तो वो एकोमोडेट किया जाएगा अगेंस्ट जनरल या अनरिजर्व vacancy. ठीक है, वो अपनी ही कैटेगरी में वहाँ पे सेलेक्ट होगा, ऐसा नहीं है।
एडमिशन टू द exam, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो closing date for receipt of online application है, तो इसके बाद दोस्तों आपको वहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन नंबर या unique application number will be mandatory required to download the admit card. तो जो आपका जब आप ऑनलाइन सबमिट कर दोगे इसके बाद एक यूनिक नंबर वहाँ पे आएगा, उससे ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। तो उसको सही से आप नोट डाउन कर लीजिएगा, साथ ही साथ मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही वहाँ भरिएगा ताकि वहाँ से आप एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड कर सको। फिर action against candidate found guilty of misconduct, तो कोई भी मिसकंडक्ट वगैरह मत करना दोस्तों, वरना वहाँ पे आप डिबार कर दिए जाओगे और एग्जामिनेशन में अपीयर नहीं हो पाओगे। क्लोजिंग डेट, तो इसका जो क्लोजिंग डेट है वो आपका 31 जनवरी 2024 है एट 12 मिड नाइट। फिर बाकी और भी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, वो आप दोस्तों खुद से देख लेना, वो कुछ खास नहीं है। अगर इससे रिलेटेड और कोई क्वेरी भी है तो बिल्कुल इस वीडियो के नीचे हमें आप अपने कमेंट के द्वारा पूछ सकते हो, या फिर हमारा जो whatsapp नंबर है double nine five three seven zero three six nine three, उस पर भी क्वेरी कर सकते हो, या फिर हमारे telegram से भी जुड़ सकते हो, जहाँ पे हम लोग रेगुलरली कोशिश करते हैं पोस्ट करने की notification etcetera. Thank you, take care, bye bye.